यह घटा? अच्छा, तो अभी तक का क्या हाल है? कितने लोग पकड़ाय गए हैं? पुलिस की तरफ से क्या हुआ? पुलिस की तरफ से कोई यह से कालवाई नहीं हुए है और जिसमे की पुलिस वाले खुद इस कारण में दोषी हैं दोषी किसलिए है? पुलिस वालों को यहां पर डूटी लगी हुई थी प्रोटेक्शन के लिए, जब उनकी जिम्मेदारी इस चीज की थी, कि भी इस लोगी प्रोटेक्शन करनी है, तो उनों ने क्या करा फिर, जब प्रसासन के अधिकारी यहां पर रहेंगे, तो जितना दोस्त जिनों ने मार हत्या के लिए, उनका उतना ही दोस्त पुलिस वालों का भी है, इस केस में, वो बरावर के साजिस के हगदार है, और उनके खलाब भी एफाइनर की कौपी दर्ज होनी चाहिए, वो लोग भी इस केस में अंदर जाने चाहिए जेल में, हम लोगों को तो यह लगता है, कि हम बरी हुई गाय की कीमत हम लोगों से जादा है, अगर एक गाय कहीं पर बढ़ जाती है, तो उसके नाम पर पूरा देश महंगामा हो जाता है, लेकिन अगर दलितों के घरों में आग लगाई जाते हैं, लोग भी उसका नहीं होता है, पर उसका कोई सबादा नहीं होता है, गाय कीमत है, कटड़े की ज्यादा है, लेकिन इसलों की आप बता सकते हैं कि ये कौन लोग थे और ये आपसी रंजिस का मामला था, आपसी रंजिस का तो पराना था, लेकिन ये ठाक़ लोग थे, इन परीवार के पहले ही बंढ़ है, जो निर्दोस बंढ़ है, जब पहला मामले में हमारे इस परीबार के साथ दुरगटना गटि तो एक दिन में पूरे परीबार को थाके ले घाए। एक दिन में तब तो वह तो परीबाई होगी लेकिन अब हीक उकारवाई नहीं जाना Sanders जिस हसाख those workers के उखुझich 스ंट we help पूरे सारे लोगों के नाम निखवायें हैं लेकिन उनको क्योंब बंद कर रही हैं उसका परिबार यहीं है लिजाना चाहिए जब मानते हैं कि प्रसासन माँड़ाइक नहीं西स अमर वह साथ ही है अभी तक कोई लोग पक्ड़े रहे हैं? कोई नहीं हो, मैंनम कोई नहीं हो